नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। अयोध्या में 22 जनवरी को राम मंदिर में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का न्योता ठुकराने वाले विपक्षी दलों पर भाजपा ने निशाना साधा है। भाजपा ने सोशल मीडिया पर एक पोस्टर जारी किया है जिसमें प्रमुख विपक्षी नेताओं की तस्वीर है और लिखा है, पहचानिए राम मंदिर के न्योते को ठुकराने वाले चेहरे, सनातन विरोधी इंडी गठबंधन। इस पोस्टर में कांग्रेस की सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, अधीर रंजन चौधरी, tmc की ममता बनर्जी, सीपीआई के सीताराम येचुरी और समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव की तस्वीर है। दरअसल कांग्रेस ने बुधवार को ही कार्यक्रम का न्योता ठुकराया था। अब तक कांग्रेस के अलावा इंडिया की चार और पार्टियां सपा, tmc, सीपीआई और शिवसेना प्राण प्रतिष्ठा में जाने से मना कर चुकी हैं। वहीं कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने रायपुर में कहा कि मंदिर जाना या न जाना आस्था का सवाल है। हम जनता के मुद्दों पर चर्चा करना चाहते हैं। राजनीति और धर्म को अलग अलग रखना चाहिए। किसी को अच्छा या बुरा हिंदू होने का सर्टिफिकेट बीजेपी नहीं देगी। बुधवार को प्राण प्रतिष्ठा का न्योता ठुकराते हुए कांग्रेस ने ऐलान किया कि उनका कोई भी नेता प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल नहीं होगा। कांग्रेस के इस फैसले पर पार्टी के कई नेताओं ने असहमति जताई है। कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा कि राम किसी पार्टी के नहीं हैं। हमारी लड़ाई राम या अयोध्या से नहीं, बीजेपी से है। कुछ लोग कांग्रेस को वामपंथी रास्ते पर ले जा रहे हैं। मैं चाहता हूं कि कांग्रेस नेतृत्व को अयोध्या न जाने के फैसले पर पुनर्विचार करना चाहिए। उधर गुजरात कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अर्जुन मोढवाडिया ने भी रामलला प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में पार्टी के शामिल नहीं होने को गलत ठहराया है। अयोध्या में 22 जनवरी को होने वाले रामलला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में बीजेपी के सीनियर नेता लालकृष्ण आडवाणी भी शामिल होंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष आलोक कुमार ने इसकी जानकारी दी है। इससे पहले खबर आ रही थी कि आडवाणी की तबीयत खराब रहती है, इसलिए वे कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगे।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।